Hello welcome back to my channel code twenty four. मैं हूं सादिक और मैं आज आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाला हूं C programming के कुछ पैटर्न्स के बारे में। दोस्तों मैंने यहाँ पे बहुत सारा वीडियो ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दिया है C programming के बारे में, तो ये पुराना जितना भी सारा कॉन्सेप्ट है ये सब हम लोग यूज़ करके एक पैटर्न बनाने वाले हैं। तो ये दोस्तों कुछ एक्सरसाइज है जो कि हमेशा हम लोगों को प्रैक्टिस करते रहना चाहिए, तो ताकि हमारा जो कॉन्सेप्ट है, हमारा जो लॉजिक है वो स्ट्रॉन्ग होता रहे। तो ठीक है, हम लोग चलते डायरेक्टली Replit पे एंड वहीं पे हम लोग ये सारा कुछ एक्सप्लेन भी करेंगे और हम लोग पैटर्न भी बनाएंगे एंड कैसा पैटर्न बनाने वाले हैं वहीं पे हम लोग देखते हैं। तो मैं यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ Replit को एंड जो हमारा अभी एक नया रिपल को मैं क्रिएट कर लेता हूँ जो कि होगा हमारा सी टेम्पलेट पे। ओके, एंड हमारा ये जो लेक्चर होगा ये होगा लेक्चर 30। ठीक है, हम लोग ये रिपल को क्रिएट कर लेते हैं। तो दोस्तों टेम्पलेट क्रिएट होते होते मैं आप लोगों को बोलना चाहता हूँ कि अगर आप लोगों ने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं बहुत इंटरेस्टिंग कंटेंट आप लोगों के लिए लाने वाला हूँ फ्यूचर पे। तो ये हमारा ये टेम्पलेट रेडी हो चुका है। तो दोस्तों अभी हम लोग जो पैटर्न बनाने वाले हैं तो कुछ इस तरीके से पैटर्न हम लोग बनाने वाले हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे एक स्टार आ गया, राइट, उसके बाद फिर एक स्टार, फिर एक स्पेस, फिर स्टार, उसके बाद फिर ये, ठीक है, एंड फिर ये, सॉरी यहाँ पे और एक स्टार आ जाएगा, राइट, एंड फिर हम लोग इसको अगर कॉपी करेंगे तो फिर एक अलग से स्टार नया से ऐड हो जाएगा। तो इस तरीके से हम लोग कुछ पैटर्न यहाँ पे बनाने वाले हैं, ठीक है। तो इसको हम लोग Half pyramid भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हो क्या रहा है दोस्तों, हम लोग यूज़र से एक नंबर लेंगे कि आप लोगों को कितना नंबर ऑफ रॉस का पैटर्न चाहिए, ठीक है। यहाँ पे जैसे 1 2 3 4 रॉस का पैट मतलब स्टार प्रिंट हो गया है, तो हम लोग यूज़र से बोलेंगे तो ये डायनामिक पैटर्न होगा। हम लोग अगर यूज़र से लेंगे 5 तो हम लोग क्या करेंगे, 5 लाइन वाला स्टार प्रिंट करेंगे। उसके बाद फिर अगर हम लोग यूज़र से ले रहे हैं 4 तो हम लोग ऐसा कुछ 4 लाइन वाला स्टार प्रिंट कर देंगे दोस्तों, ठीक है। तो ये चीज़ हम लोग कैसे करेंगे वही हम लोग इस प्रोग्राम पे एक्सप्लेन करने वाले हैं दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, इसको करने से पहले मैं आप लोगों को कुछ बोलना चाहूँगा कि इसका लॉजिक आप लोग कैसे जनरेट करेंगे। तो हम लोग हमेशा बोलते आ रहे थे कि कुछ भी चीज़ अगर रिपीट हो रहा है तो उस चीज़ को रिपीटेशन के लिए हम लोग क्या करते हैं, लूप को इस्तेमाल करते हैं। तो लूप इस्तेमाल करके हम लोग उस चीज़ को बार-बार रिपीट करवाते हैं, ठीक है। तो हम भी, अब तो हम लोग यहाँ पे लूप का इस्तेमाल ही करेंगे, लूप का इस्तेमाल करके हम लोग इस पैटर्न को डिज़ाइन करेंगे, ठीक है। तो अभी फ़िलहाल के लिए मैं हेलो वर्ल्ड को डिलीट कर देता हूँ एंड हमारा For loop हम लोग यहाँ पे स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। तो For loop हम लोग यहाँ पे स्टार्ट करेंगे तो हमें कुछ आई चाहिए, ठीक है। उससे पहले हम लोग, आ, यूज़र से ले लेते हैं कि कितना नंबर का आपका पैटर्न चाहिए, मतलब कितना नंबर रॉस आपका चाहिए। तो For loop चलाएंगे तो उसके लिए हमें एक आई का ज़रूरत होगा, ठीक है। एंड उसके बाद फिर यूज़र से हम लोग ले रहे हैं कि कितना नंबर का रॉस चाहिए, तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, एक नम ले लेंगे यूज़र से, ठीक है। तो उसके लिए हम लोग printf इस यूज़र को क्या बोलेंगे, यूज़र को बोलने वाले हैं कि आप एक काम करो, आपका कितना नंबर का रॉस चाहिए, ठीक है। तो enter the number of rows, okay, ये हम लोग यूज़र से पूछ लेते हैं एंड जो भी यूज़र का वैल्यू होगा वो क्या करते हैं हम लोग scanf में परसेंट डी दे के हम लोग नम पे स्टोर कर लेते हैं। ओके, हम लोग नम पे स्टोर कर लिया है। तो ये बहुत ही ईजी कॉन्सेप्ट है, आप लोगों को पता ही होगा कि हम लोग scanf के हेल्प से कैसे हम लोग मतलब नंबर को स्टोर करते हैं। उसके बाद फिर हम लोग क्या करेंगे, For loop चलाएंगे, ठीक है। तो For loop कहाँ से चलेगा, I is equal to like, uh, one से ही मैं शुरू करता हूँ, okay, and I less than equal to और लेस देन इक्वल टू हम लोग नम करते हैं एंड I को प्लस प्लस करते हैं, ठीक है। ये For loop हमने स्टार्ट कर दिया है। तो बिना बताए मैं डायरेक्टली For loop पे चला गया। तो क्यों मैं चला गया, क्योंकि मैं आप लोगों को ऑलरेडी बोल दिया कि For loop का इस्तेमाल करके ही मैं इसको करने वाला हूँ। तो अब देखिए यहाँ पे अगर इसको एक काम करता हूँ, मैं इसके अंदर ले लेता हूँ एंड इसको मैं कमेंट कर देता हूँ ताकि पैटर्न दिखे भी एंड ये मतलब रन पे भी कोई प्रॉब्लम ना करें, ठीक है। अगर हम लोग यहाँ पे एक काम करते हैं, printf लगा देते हैं, सॉरी, अगर हम लोग यहाँ पे printf लगा देते हैं एंड सिर्फ परसेंट डी देखें, हम लोग आई का वैल्यू प्रिंट करते हैं तो हमारा आउटपुट कैसा दिखेगा, ठीक है। अगर हम लोग कुछ आई को प्रिंट करते हैं ऐसे एंड इसको करने के बाद हम लोग एक काम करते हैं, एक नया से क्या करते हैं हम लोग एक न्यू लाइन लगा देते हैं, ठीक है, एक न्यू लाइन लगा देते हैं यहाँ पे। तो पहले आई का वैल्यू प्रिंट होगा, उसके बाद फिर एक नया लाइन प्रिंट हो जाएगा, ठीक है। इसको रन करके देखते हैं आउटपुट हमारा कैसा आता है। इंटर नंबर ऑफ रोज हम लोग ने यहाँ पे फाइव डाल दिया, ओके। एंड जैसे मैंने डाला one two three four five, ये बिल्कुल सिंपल सा लॉजिक है, आप लोगों को मैं ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दिया है इस लॉजिक के बारे में, ओके। अभी हमारा क्या हो गया, फाइव तक डिस्प्ले हो गया, ठीक है। अब देखिए हम, हम अगर यहाँ पे एक काम करते हैं, यहाँ पे एक स्टार प्रिंट कर देते हैं, यहाँ पे अगर हम लोग एक स्टार प्रिंट कर देते हैं तो हमारा आउटपुट कैसा दिखेगा। तो फिर भी फिर से हम लोग यहाँ पे फाइव डाल देते हैं, तो देखिए यहाँ पे one star, two star, three star, four star, five star, ठीक है। अभी आप लोगों के दिमाग पे कुछ आइडिया आ रहा होगा। देखिए यहाँ पे हमारा जो पैटर्न था वो हम लोग कैसे बना रहे थे, पहले हम लोग को एक स्टार चाहिए था, यहाँ पे वन स्टार आ गया। फिर हम लोगों को दो स्टार चाहिए था, यहाँ पे दो स्टार आ गया है। फिर हम लोगों को थ्री स्टार चाहिए था, यहाँ पे थ्री स्टार आ गया। लेकिन द प्रॉब्लम इज़ यहाँ पे जो नंबर हमें चाहिए, जो मतलब जितना नंबर का स्टार चाहिए वो स्टार तो प्रेजेंट है, लेकिन वो नंबर क्या है, न्यूमरिक भी प्रेजेंट है, उतना नम-, उतना टाइम्स ऑफ स्टार हमारा यहाँ पे प्रेजेंट नहीं है। तो दोस्तों देखिए जैसे हम लोग ने फाइव रॉस प्रिंट किया स्टार का, वैसे ही देखिए एक एक रॉ में एक एक रॉ में जितना हमारा नंबर है उसी नंबर के हिसाब से यहाँ पे स्टार भी प्रेजेंट है, ठीक है। तो क्यों ना हम यहाँ पे एक और काम करें, जो हमारा आई का वैल्यू है उस वैल्यू को लेके हम लोग इसके अंदर, इसके अंदर और एक For loop चला दें, ठीक है। इसके अंदर हम लोग और एक For loop चला दें एंड वो For loop कितना टाइम चलेगा, जितना टाइम वैल्यू आई का है, राइट। जो ये फर्स्ट टाइम इटरेट हो रहा है तो आई का वैल्यू वन है, नेक्स्ट टाइम फिर घूम के जब आई का वैल्यू इटरेट हो रहा है तो वो कितना होगा, आई का वैल्यू टू बन जाएगा, राइट। उसके बाद थर्ड टाइम फिर थ्री फोर फाइव ऐसे जा रहा है। तो हम लोग एक काम करते हैं, यहाँ पे और एक Variable ले लेंगे जिसका नाम है जे, एंड हम लोग क्या करेंगे, जे का जो वैल्यू है वो वन से इनिशियलाइज करेंगे एंड जे का जो वैल्यू है वो लेस देन इक्वल टू हम लोग क्या करेंगे, less than equal to I कर देंगे। अब देखिए, एंड उसके बाद फिर हम जे को प्लस प्लस कर देंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे हो क्या रहा है, यहाँ पे पहले बार जब, पहला बार जब आई हमारा इटरेट होके आ रहा है तो आई का वैल्यू वन है, तो जे का वैल्यू वन से शुरू होके लेस देन वन तक चलेगा, मतलब कि जे कितना बार चलेगा, एक बार चलेगा। ये लूप कितना बार चलेगा, एक ही बार चलेगा, ठीक है। एक बार चलेगा तो हमारा आउट ऑफ द लूप हो गया, फिर से एक नया लाइन प्रिंट हो जाएगा, मतलब कि हमारा कर्सर जो है वो नीचे आ जाएगा। उसके बाद फिर नेक्स्ट टाइम जब ये, ये वाला For loop, मतलब ऊपर वाला For loop जब इटरेट होगा ना, जब ये वाला For loop मैं थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ, तो ये वाला For loop जब इटरेट होगा ना, तब क्या होगा कि हमारा आई का जो वैल्यू है वो टू हो जाएगा, राइट। एंड उसी हिसाब से ये जब इसके अंदर आएगा, इस For loop के अंदर जे का is equal to one and J less than equal to two, मतलब जे एक एंड दो, दो बार जे का लूप चलने वाला है। तो उस हिसाब से हम लोग अगर ये वाला जो printf statement है, ठीक है, यहाँ पे कट करके मैं यहाँ पे डाल देता हूँ, एंड हम लोगों को ये परसेंट डी वाला भी नहीं चाहिए, राइट। तो क्या होगा, हम लोग एक स्टार प्रिंट होगा, उसके बाद फिर जब आई का वैल्यू टू हो जाएगा उसके बाद फिर हमारा लूप दो बार चलेगा। नेक्स्ट टाइम फिर से जब आई का वैल्यू तीन हो जाएगा, ये वाला लूप हमारा तीन बार चलेगा। क्यों तीन बार चलेगा, J is equal to one and J less than equal to three, तो ये less than equal to three आते आते हमारा स्टार तीन बार ये लूप चलेगा, इसका मतलब स्टार तीन बार प्रिंट हो जाएगा। एंड यहाँ पे हम लोग कोई भी न्यू लाइन नहीं लगाया है, तो इसका मतलब क्या है, स्टार जो प्रिंट होगा वो एक ही लाइन के अंदर प्रिंट हो जाएगा, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे J less than equal to I करते हैं एंड इसको हम लोग क्या करते हैं, एक बार रन करके देखते हैं आउटपुट हमारा आता क्या है। तो हम लोग फिर से यहाँ पे फाइव डाल देंगे एंड देखिए हमारा जो पैटर्न है वो रेडी हो गया है।
तो इससे थोड़ा अलग है क्योंकि अगर हम लोग स्टार के बाद एक स्पेस डाल देते हैं तो हमारा पैटर्न और भी अच्छा लगेगा देखने में। तो हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे एक स्टार डाल देते हैं, तो हमारा क्या प्रिंट होगा, star star space star space star space ऐसे करके प्रिंट होता रहेगा, ठीक है। तो फिर से हम लोग इसको रन करेंगे तो बहुत ईजी है दोस्तों। फिर अभी हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे फाइव डाल रहा था मैं, यहाँ पे सिक्स डाल दूंगा, राइट। तो देखिए यहाँ पे हमारा सिक्स रॉज ऑफ स्टार्स आ गया है। एंड पहले स्टार एक स्टार था, उसके बाद फिर दो स्टार है, फिर तीन स्टार है, चार स्टार, पाँच स्टार एंड सिक्स स्टार हो गया है। तो बहुत आसान है दोस्तों इसको, अगर आप लोग इस हिसाब से देखेंगे तो। तो इसको मतलब लॉजिक जब आप लोग बिल्डिंग करेंगे तो कुछ इस नज़रिए से देखना है कि वन स्टेप बाय स्टेप जाना है। एक ही बार में डायरेक्टली दो फॉर लूप आप लोग उसके अंदर डाल देंगे ना तो फिर आप लोग कंफ्यूज हो जाएंगे कि इसको करे तो करे कैसे, ठीक है। तो आप लोग पहले एक For loop बनाइए, उसके बाद फिर आप लोग क्या करिए, उस For loop के अंदर जो भी वैल्यू हो रहा है, आई का वैल्यू प्रिंट करके देखिए कि क्या हो रहा है। उसके बाद फिर आप लोग स्टार प्रिंट कीजिए, फिर आप लोगों के अंदर जो है वो लॉजिक ऑटोमेटिकली आ जाएगा कि आप लोग इसको फिर फर्दर प्रोसीड कैसे करेंगे, ठीक है दोस्तों। तो अभी मैं फिर से इसको थोड़ा बहुत एक समरी दे देता हूँ कि हमारा जो आई का वैल्यू है, हर इटरेशन पे आई का वैल्यू यहाँ पे प्लस प्लस हो रहा है। तो इसका मतलब ये होगा कि For loop जे के अंदर जब जाएगा उस हिसाब से जितना आई का वैल्यू होगा उस हिसाब से ये For loop उतना बार चलने लगेगा, ठीक है। एंड जब ये For loop ख़त्म हो जाएगा, मतलब कि एक लाइन पे ही ख़त्म हो जाएगा, सेकंड लाइन पे ख़त्म हो जाएगा, उसके बाद फिर एक न्यू लाइन आ जाएगा, ठीक है, जो कि हमारा जो कर्सर है वो नेक्स्ट लाइन पे आ जाएगा, ठीक है। तो पहले बार आई एक बार चला, इसके लिए एक स्टार प्रिंट हुआ। नेक्स्ट टाइम आई का वैल्यू टू था, फिर दो स्टार प्रिंट हो गया, फिर न्यू लाइन आ गया, फिर आई का वैल्यू तीन था तो इसके लिए तीन स्टार प्रिंट हो गया, मतलब ये लूप तीन बार चला तो तीन स्टार प्रिंट हो गया, उसके बाद फिर न्यू लाइन आ गया। ऐसे करके हमारा जो पैटर्न है ये बन गया दोस्तों, ठीक है। तो इसी के साथ साथ मैं और एक पैटर्न आप लोगों को बोलने की कोशिश करूंगा कि जो इस पैटर्न जो है, ये जो पैटर्न है, इसको अगर हम लोग इन्वर्स कर दें, मतलब ये वाला ऊपर चला जाएगा, ठीक है, इसके बाद फिर ये वाला आ जाएगा एंड फिर ये वाला आ जाएगा। तो ये वाला पैटर्न को हम लोग कैसे बना सकते हैं दोस्तों, बिल्कुल सिंपल है। अगर आप लोगों ने ये वाला यहाँ तक का जो भी कोडिंग था इसको अगर आप लोगों ने समझ लिया तो बिल्कुल उसी लॉजिक को हम लोग अप्लाई करके ये जो Inverse Half Pyramid है इसको हम लोग डिज़ाइन करने वाले हैं। एंड अभी हम लोग इसको डिज़ाइन करने वाले हैं। तो दोस्तों देखिए कैसे हम लोग करेंगे, कुछ नहीं करना है, बस इसको कॉपी कर लेना है, ठीक है। इसको हम लोग कॉपी कर लेंगे एंड यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। बस इसका लॉजिक जो था इस लॉजिक को फिर से हम लोग समझने वाले हैं। देखिए तो यहाँ पे क्या होगा, हम लोग क्या कर रहे थे, आई का जो मिनिमम वैल्यू था एक से शुरू कर रहे थे, तो उसके लिए ये वाला लूप क्या हो रहा था, ये वाला जो लूप है उस हिसाब से एक दो तीन ऐसा प्रिंट हो रहा था, ठीक है। तो हम लोग अगर आई का वैल्यू जो है वो मैक्सिमम से शुरू करें, मतलब i is equal to num से शुरू करें and i is equal to one तक चलाएं एंड आई हम लोग डिक्रीमेंट करते रहें, तो हमारा क्या हो जाएगा, आई का वैल्यू जो है वो पहले ही बार में जो हम लोग वैल्यू देंगे, मतलब अगर हम लोग फाइव दे दिया तो पहले ही बार में आई का वैल्यू फाइव हो जाएगा, राइट। तो फाइव होने से क्या होगा, ये वाला जो फॉर लूप है, ये वाला फॉर लूप हमारा पाँच बार चलेगा पहली दफ़ा, उसके बाद आई का वैल्यू डिक्रीमेंट हो जाएगा, राइट। तो उसके लिए हमारा ये नेक्स्ट टाइम जब चलेगा ये चार बार चलेगा। तो दोस्तों बस वही काम हम लोग करने वाले हैं। इसका पहले हम लोग क्या कर रहे थे, आई को वन से लेके नम तक, फिर हम लोग यहाँ पे इसको उल्टा करने वाला है, नम से शुरू करेंगे, ठीक है, ग्रेटर देन इक्वल टू <clears throat> वन तक चलाने वाले हैं, राइट। एंड आई का जो वैल्यू है इसको हम लोग डिक्रीमेंट करेंगे, एक एक करके डिक्रीमेंट करेंगे, ठीक है। तो हमारा प्रोग्राम बिल्कुल रेडी हो गया। अंदर वाला जो लूप है इसको हम लोग को कुछ भी चेंजेस नहीं करना है, ठीक है। तो इसको अगर हम लोग अभी यहाँ पे रन करेंगे, एक काम कर लेता हूँ मैं यहाँ पे एक, एक ऐसे करके एक लाइन खींचने वाला हूँ ताकि आप लोग मतलब दोनों कोडिंग के बीच में एक लाइन बन जाए, ठीक है। एंड लास्ट में मैं एक न्यू लाइन दे देने वाला हूँ, ओके। हो गया हमारा ये वाला कोडिंग। तो इसको अगर हम लोग यहाँ पे रन करेंगे तो हम दे रहे हैं यहाँ पे हमारा फाइव। तो देखिए यहाँ पे हमारा ये वाला प्रिंट नहीं हुआ, वो प्रिंट क्यों नहीं हुआ वो हमें देखना पड़ेगा, वो हमारा प्रिंट क्यों नहीं हो पाया यहाँ पे। ओके, तो यहाँ पे एक थोड़ा सा गल, गलती हो गया मेरे से। यहाँ पे आई इक्वल टू हमारा ग्रेटर देन वन हो जाएगा क्योंकि हम लोग मैक्सिमम से मिनिमम तक आ रहे हैं, राइट। तो इसीलिए हमारा जो यहाँ पे आई ग्रेटर देन वन हो जाएगा एंड हम लोग आई प्लस प्लस करते रहेंगे। तो प्रीवियस जो मैंने कंडीशन डाला था वो I less than equal to one था, तो हमारा इस कंडीशन फॉर लूप पे आ ही नहीं रहा था, तो इसलिए हमारा प्रिंट हो ही नहीं रहा था। तो इस बार हो जाना चाहिए, ठीक है। तो अगर हम लोग यहाँ पे इसको रन करते हैं एंड हम लोग यहाँ पे क्या डालते हैं, फाइव डालते हैं, तो देखिए हमारा स्टार प्रिंट हो गया। तो कितना अच्छा दिख रहा है ना, इस मतलब वन से लेके हमारा फाइव तक प्रिंट हो गया। उसके बाद फिर हम लोग क्या कर रहे थे, फाइव से लेके फिर वन तक प्रिंट कर रहे थे, मतलब डिक्रीमेंट कर रहे हैं, ठीक है। तो होपफुली ये वीडियो आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो कोई भी डाउट रहा होगा तो कोई बात नहीं, कमेंट बॉक्स आप लोगों के लिए खुला है, आप लोग आइए कमेंट बॉक्स पे अपना डाउट डाल सकते हैं। मैं एक एक कमेंट का डाउट क्लियर करने वाला हूँ। तो ये वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा एंड एंड अपना दोस्तों के साथ ज़रूर इस वीडियो को शेयर कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। Till then this is Sadiq signing off.